हेलो हाई फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूटूब चैनल गूगल स्टड़ी अज आपका हमारे चैनल गूगल स्टड़ी पर स्वागत है अज हम डिफ्रेंशेशन के कुछ इंपोर्टेंट कोश्चिन करने जा रहे हैं जो इंडियन नेवी और एरफोस में आते हैं और बहुत ह है और ऐसे ही कोश्चिन आपको एक्जाम में देखने को मिलते हैं तो हमारा पहला कोश्चिन है वर इस दा डेरिवेटिव ओफ लॉग एक्स 5 एक्स बेस है विद रिस्पेक्ट टू लॉग 5 एक्स ठीक है तो हमें यहां पर फोर आप्शन दी हुए है ठीक है तो हम यहां प हमारा पास जो फर्स्ट फॉंक्शिन है और सेकन्ड फॉंक्शन फॉंक्शन फॉलल लेंगे दूज़कू जूसरी को जिएक्स माल लिया ठीक है करना होगा ठीक है तो हमने यहां पर डिवाइट किया ठीक है इसके को लाया ठीक है log 5 log 5 square हो गया ठीक है हमने इसको square में लिखा ठीक है यह लिख दिया log x5 और जब हम इसको one upon की form में लिखेंगे तो इसकी power और जो base होगा वो changes आएगा ठीक है और यह इसके को लाएगा ठीक है तो हमारा यह answer है minus log x5 is about minus 2 ठीक है तो हमारे पास third part इसका correct answer हो जाएगा third part correct answer ठीक है अब हमारे पास है question number 2 ठीक है if root of x plus root of y is equal to 2 then what is dy upon dx at y is equal to 1 x is equal to ठीक है तो हमने first हमारा question लिखा root x plus root y is equal to 2 1 by 2 root x plus 1 upon 2 root y differentiation किया root x का मैंने बताया कि under root x का differentiation हमेशा 1 by 2 root x होता है ठीक है चाहे under root में अंदर कुछ भी लिखा हो ठीक है फिर अगेन उसका differentiation होता है with respect to x है तो अगे कुछ नहीं होगा और y है तो dy upon dx is equal to 0 ठीक है जब हमने इसको solve किया ठीक है हमारा solve करने के बाद हमारे पास 1 upon 2 root y dy upon dx is equal to 1 by 2 root x minus 1 by इसको पहले तरफ लेगे तो minus हो गया ठीक है और dy y upon dx add x और y is equal to 1 तो x और y की value put की यहाँ पर minus है is equal to minus 1 आ गया ठीक है अब question number 3 है ठीक है minus 1 तो हमारा fourth part correct हो जाएगा ठीक है fourth part is our correct answer very important question है अब है differentiation 10 inverse sin x upon 1 plus cos x ठीक है तो हमने यहाँ पर लिखा ठीक है तो sin x ठीक है हमारे पास एक sin x का formula रहता है ठीक है हाँ sin 2 x का sin 2 x is equal to क्यों होता है 2 sin x और cos x ठीक है अगर हमने 2 2 से divide किया तो हमारे पास 2 से cancel to sin x की value हो जागी और sin x की value put की और यह हमारे पास 1 plus 2 cos x minus 1 की value होती है cos x की ठीक है तो हमने पूट किया और 1 cos cancel out और हमारे पास 10 x by 2 और y is equal to x by 2 और differentiation किया तो 1 by 2 और हमारा first part is our correct answer and thanks for watching like the video